ग्वालियर में अवैद मादग पदार्थों के खिलाब ग्वालियर पुलिस ने जीरो टॉलरेंस नीती के तहट ताबर तोड कारवाई करते वे तीन गाजा तस्खरों को गिरफतार कर उनके पास से 24 किलो ग्राम से अधिक मात्रा का कीमती गाजा बरामत किया है वही जब्द किये गाजा की कीमत लगभाग 4,70,000 रुपई बताई जाती है मुख्विर की सूचना मिलने के बाद पुलिस अधिक्षा ग्वालेट के निर्दर सानुसार पुलिस ने जड़ेरुबा बांध रोड लाल टी पारा के पास दबिस्ती जहां दो संदिक दिवक्ती हाथ में प्लास्टी के बोरे लिए खड़े थे पुलिस को देखते ही दोनों भागने की कोशिश करने लगे बगर टीम ने उन्हें धरद बोचा जिनकी तलासी लेने पर कुल 17 किलो ग्राम गाजा जिसकी कीमत 4 लाग बताई जाती है उसे जप्त किया गया वही आरोपियों के खिलाब NDPS Act का प्रकरण पंजीबद करते हुए गाजे के समंद में पूश्ताच की जा रही है पडावने रिक्षक अभिवेगा स्थाना के नेतरुत में पुलिस टीम ने रेल वेस्टेशन प्लेटफॉर्म नंबर चार के बाहर माल गोदाम के पास से एक अग्यात व्यक्ती की तलासी ली जहां 7 किलो 100 ग्राम गाजा बरामद हुआ जिसकी कीमत करीब 70,000 रुपय कर रही है तीनों ही आरोपी चांसीना मुझफर नगर उतर प्रदेश के रहने वाले बताये जाते हैं वहीं पकड़े हुए तीनों गाजा तसकरों से पूछताज करने पर उन्होंने बताया कि वो ट्रेन से उतर कर गाजा बेचने के लिए ग्राहकों की खोच कर रहे थे ग् एरोपोर्ट वराट्वार्टिफोर्यूस